यहाँ पर गिवन है आपको एक सिचुएशन, ठीक है। यहाँ पर आपकी एक सेल है और सेल के बाहर 2q चार्ज रखा हुआ है 2r के डिस्टेंस पर। सेल की आउटर सरफेस पे 3q चार्ज है और सेल के अंदर उसके सेंटर से आर बाई टू की डिस्टेंस पर एक क्यू चार्ज रखा हुआ है। और साथ ही यहाँ पर आपको एक बार स्विच दिख रहा है, ये स्विच ऑन और ऑफ हो सकता है। तो यहाँ पर आपको दो केस मिलेंगे, एक केस में आपका स्विच ऑफ होगा और एक में स्विच आपका ऑन होगा। तो नाउ यहाँ पर जो ए और बी जो ऑप्शन है, यहाँ पर आपका स्विच ओपन है, ठीक है। तो नाउ यहाँ पर क्या पूछा गया है, यहाँ पर देखिए पूछा गया है magnitude of electric field at the centre, ठीक है, किसकी वजह से, जो आउटर सरफेस पे जो चार्ज है सेल की, ठीक है। नाउ दूसरा पार्ट क्या है, आपको बताना है electric field सेंटर पे ही बताना है, किसकी वजह से, आउटर सरफेस पे जो चार्ज है। सी और डी में जो आपका स्विच है वो आपका क्लोज्ड है। और यहाँ पर आपको फिर से बताना है इलेक्ट्रिक potential कहाँ पर, सेंटर पर, किसकी वजह से, आउटर सरफेस पे जो चार्ज है की वजह से। और डी पार्ट आपसे पूछ रहा है कि इस स्विच के क्लोज होने के बाद इस स्विच से कितना चार्ज फ्लो होगा। आई होप प्रॉब्लम आपको समझ में आ चुकी हो। आइए अब इसको सॉल्व कैसे करना है समझते हैं। देखिए इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको जो कॉन्सेप्ट यूज होने वाले हैं वो है आपका पहला एक इंडक्शन का, दूसरा कॉन्सेप्ट आपका लगेगा ग्राउंडिंग का, और जो तीसरा कॉन्सेप्ट है वो आपका यूज होगा जो कैविटी वाले कॉन्सेप्ट होते हैं वो। आई होप इतना आप समझ चुके होंगे, राइट। तो आइए अब इसको सॉल्व करना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं केस फर्स्ट की, जिसमें आपका जो स्विच है वो क्लोज नहीं है, ठीक है, यानी कि अभी ओपन है। इस सिचुएशन में क्या होगा, और हमारा जो ए पार्ट था वो हमसे बोल रहा है कि आपको बतानी है electric field at the centre, किसकी वजह से, जो आउटर सरफेस पे जो चार्ज, ठीक है। हमें इस पहले आउटर सरफेस पे चार्ज क्या होंगे वो कैलकुलेट करना है, फिर हम लोग ई की बात करेंगे। तो नाउ यहाँ पर आप देखिए क्या होगा, यहाँ पर होगा इंडक्शन, ठीक। तो नाउ देखिए इंडक्शन कैसे होगा, ये जो चार्ज आपका क्यू अंदर रखा है ये क्या करेगा, ये चार्ज कुछ ना कुछ इंड्यूस करेगा। कितना इंड्यूस करेगा, क्योंकि मेटल है तो इंड्यूस करेगा, क्यू चार्ज है तो ये क्यू ही चार्ज मैग्नीट्यूड में इंड्यूस करेगा, ठीक। अब क्या होगा देखो, जो इनर सरफेस है, इनर सरफेस है यहाँ पर चार्ज इंड्यूस होगा माइनस क्यू, और जो आउटर सरफेस है उस पर चला, चला जाएगा कितना, प्लस क्यू, क्योंकि जो नेट चार्ज है इंडक्शन में वो तो जीरो होना चाहिए, राइट। तो प्लस क्यू माइनस क्यू मिलके हो गया आपका जीरो। अब इसका डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होगा, ठीक। तो पहले बात करते हैं अंदर के चार्ज की। तो यदि आप ध्यान दो, ये जो आपका क्यू चार्ज है जो अंदर रखा हुआ है, ठीक है, ये सेंटर पे नहीं है, ये सेंटर से आर बाई टू के डिस्टेंस पर है, एक साइड ज्यादा है, राइट। यदि ये सेंटर होता तो ये यहाँ पर है। नाउ तो क्या चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन सिमेट्रिक होगा या एसिमेट्रिक होगा? आंसर है एसिमेट्रिक। रीजन, रीजन बहुत ही सिंपल है। मान लीजिए ये आपका था सेल, ठीक है, और यदि चार्ज यहाँ रखा हुआ है, ठीक, और यदि आप यहाँ पर सिमेट्रिकली डिस्ट्रीब्यूट करोगे क्या?
आपका जो इंड्यूस्ड चार्ज है। तो यहाँ पर क्या होगा देखो, यहाँ पर ये जो नेगेटिव चार्ज है इसकी वजह से तो सेम potential रहेगा, बट ये जो क्यू चार्ज है, ठीक है, जो पॉजिटिव क्यू है, उसकी वजह से डिफरेंट पॉइंट पर आपको डिफरेंट potential मिलेगा। और मेटल में आप जानते हो कि हर एक पॉइंट पर आपको सेम potential मिलना चाहिए, एक कोई potential सरफेस बनती है, राइट। यानी कि ये जो सिमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है माइनस क्यू चार्ज का, ये तो पॉसिबल नहीं है, पहली बात। अच्छा, तो अब कैसा डिस्ट्रीब्यूशन होगा? डिस्ट्रीब्यूशन ऐसे होगा कि ये जो पूरी की पूरी सरफेस है, ठीक है, ये सरफेस आपकी कैसी बन जाए, एक कोई potential, ठीक। अच्छा, इसका सिंपल तरीका क्या हो सकता है? यदि आप इसको सोचो तो आपको पता चलेगा कि जो आपका जो क्यू चार्ज ये पॉजिटिव चार्ज है और जो इंड्यूस्ड चार्ज हुआ है वो है माइनस क्यू, तो प्लस और माइनस आपस में अट्रैक्ट करेंगे, राइट। तो ज़्यादा से ज़्यादा जो चार्ज है वो कहाँ होगा आपका, इस प्लस क्यू के पास, ज़्यादा से ज़्यादा चार्ज पास होने की कोशिश करेगा। पास कहाँ हो सकता है, इस तरफ, राइट, क्योंकि इस तरफ डिस्टेंस कम है। अच्छा, अब बहुत से बच्चों के दिमाग में आएगा कि ठीक है चलिए पास होता है हमने मान लिया, तो ऐसा क्यों नहीं है कि सारा का सारा चार्ज यहीं आ जाए माइनस क्यू, ठीक है, इन्वर्ट सरफेस की बात कर रहा हूँ, ऐसा क्यों नहीं है? इसको आप ऐसे समझो, यदि सारा का सारा चार्ज यहीं पे आ जाएगा, ठीक है, तो बेसिकली आपको दो point charge मिल गए और ये रही आपकी सरफेस, राइट। सो नाउ जब आप ऐसा करोगे तो किसी भी दो पॉइंट पर देखो डिस्टेंस तो डिफरेंट डिफरेंट है, बट दोनों चार्ज का मैग्नीट्यूड तो सेम है, तो आपको कुछ ना कुछ potential मिलेगी, राइट। यानी कि यहाँ पर कुछ potential होगी, फिर दूसरी पॉइंट पे कुछ अलग potential मिलेगी, क्योंकि अब जो डिस्टेंस वेरी कर गई है, राइट, तो यहाँ पर आपको कोई potential सरफेस नहीं मिलेगी, इसलिए यहाँ पर चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन होगा सिमेट्रिक, बट जो चार्ज है वो किसी एक पॉइंट पर कंसंट्रेटेड ना होकर पूरी की पूरी सरफेस पे फैला होगा। I hope इतना कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। तो नाउ अब बात करते हैं आउटर सरफेस पे चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन कैसा होगा। तो ध्यान दीजिए, ये जो प्लस क्यू चार्ज है इंड्यूस होके आउटर सरफेस पे आया, तो टोटल चार्ज अब कितना हो जाएगा आपका, हो जाएगा फोर क्यू, राइट। अब ये जो सरफेस थी आपकी, ठीक है, इस पे फोर क्यू चार्ज है, इधर टू क्यू चार्ज है। अभी दोनों देखो सेम नेचर के चार्ज है, तो रिपेल करेंगे आपस में एक दूसरे को। तो जब रिपेल करेंगे तो जाहिर सी बात है यहाँ पर ये जो पॉजिटिव चार्ज है ना, इसका ज़्यादा बड़ा पार्ट इस एंड पर मिलेगा, छोटा पार्ट यहाँ मिलेगा, राइट। तो बेसिकली आप समझ पा रहे हो कि जो पॉजिटिव चार्ज भी है इधर भाग रहा है, ठीक है, इधर शिफ्ट हो गया। तो जो यहाँ पर आपको मिलेगा बेसिकली जो फाइनल स्ट्रक्चर होगा इस कंडीशन में, वो आपको यहाँ पर ऐसे दिख रहा है, ये जो डिस्ट्रीब्यूशन है, ठीक है। आप यहाँ पर देख पा रहे हो चाहे आउटर सरफेस हो चाहे इनर सरफेस हो, चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन सिमेट्रिक नहीं है, ठीक है। किस तरफ ज्यादा है, इस तरफ ज्यादा है, दोनों जगह। यहाँ तक क्लियर है, ओके। नाउ आई होप ये आपको पता ही होगा कि मान लीजिए आपका ये कोई कंडक्टर है, ठीक है, इस पर कोई चार्ज क्यू है, इसकी वजह से अंदर electric field कितना होता है, ई इक्वल टू होता है जीरो। एक बात, एक सेकंड केस लेते हैं, मान लेते हैं आपका ये मेटल कंडक्टर है, ठीक है, और यहाँ पर कोई आउटर चार्ज है क्यू डैश, तो इसकी भी वजह से अंदर electric field कितना होगा, आपको पता है जीरो होगा। नाउ अब दोनों कंडीशन एक साथ ले लेते हैं, ठीक है, ये वाली कंडीशन, यहाँ पर कोई क्यू चार्ज है और बाहर कोई क्यू डैश चार्ज रखा। अब हमने देखा है कि यहाँ पर जो चार्ज है ना वो रिपेल करेगा तो रीडिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो मान लेते हैं ये जो चार्ज क्यू है अभी आपका, ठीक है, ये यहाँ कहीं आ गया है, ठीक। नाउ अब यहाँ पर आप ध्यान से देखो, सिर्फ एक चार्ज को फोकस करो, राइट। तो यदि आप यहाँ पर ध्यान से देखो, ये जो क्यू चार्ज है ये सिमेट्रिक तो रहा नहीं है अब, तो इसकी वजह से यहाँ पर देखो अंदर कुछ ना कुछ electric field मिलना चाहिए, जाहिर सी बात है, राइट। बट चूंकि मेटल में electric field तो होता है आपका जीरो, तो जाहिर सी बात है इस क्यू के electric field को कौन नलीफाई कर रहा है, इस क्यू डैश का इलेक्ट्रिक, राइट। यानी कि अब क्या होगा कि जो मेटल है आपका, ठीक है, उसके अंदर का जो electric field है वो इन दोनों क्यू और क्यू डैश की वजह से हो रहा होगा जीरो, नेट चार्ज की वजह से, राइट। तो नाउ बस यही कॉन्सेप्ट हमें यहाँ पर यूज करना है। सो यहाँ पर आप ध्यान से देखिए, अब यहाँ पर जो हमारी सरफेस है, ठीक है, उस पर चार्ज कितना है फोर क्यू और बाहर कितना है टू क्यू। हमसे पूछा गया है सिर्फ और सिर्फ इस सरफेस की वजह से कितना electric field होगा। अब यदि आप यहाँ पर ध्यान दो तो ये तो एसिमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन है, राइट, जैसे कि आपका ये है यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर ज़्यादा है और यहाँ पर है थोड़ा सा कम। हम इसको कैसे कैलकुलेट करें, हमारे कैलकुलेट करना बहुत ही डिफिकल्ट है। तो हम लोग क्या करेंगे, अब इसी कॉन्सेप्ट का यूज करेंगे कि जो electric field है बाहर के जो भी चार्ज है उनके द्वारा वो कितना हो जाएगा आपका जीरो, राइट। तो अब देखो बाहर के क्या क्या चार्ज है आपका, फोर क्यू था और टू क्यू, तो electric field of four Q plus electric field due to two Q हो जाएगी आपकी जीरो, राइट। तो यहाँ पर आपको बहुत ही आसानी से electric field जो फोर क्यू की वजह से है उसका वैल्यू मिल जाएगा। कैसे, सिंपल कैलकुलेशन आप देख सकते हो, राइट। तो नाउ यहाँ पर देखिए आपकी electric field दिख रही है due to this two Q charge in this situation, जिसमें चार्ज आपका एसिमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो नाउ सेंटर पे निकालना है तो डिस्टेंस कितनी थी आपकी टू आर, राइट, चार्ज कितना है टू क्यू, वैल्यू में आप पुट करिए यहाँ पर, ई बराबर क्या होता है, ई बराबर आपका होता है मैग्नीट्यूड के क्यू अपॉन आर का स्क्वायर, राइट। यहाँ पर क्यू की वैल्यू कितनी है आपकी टू क्यू और आर की जगह यहाँ पर आपका टू आर, आप वैल्यू पुट कीजिए, सॉल्व कीजिए, आपको वैल्यू मिल जाएगी इतनी। तो जो मैग्नीट्यूड निकल के आ रहा है वो electric field का सरफेस चार्ज की वजह से सेंटर पे कितना है, दिस वन। बात क्लियर है। नाउ अब यहाँ पे हमें निकालनी थी potential भी, तो जाहिर सी बात है देखो आपके पास चार्ज पता है और potential तो स्केलर क्वांटिटी है, उसका फर्क ही नहीं पड़ता कि किस डायरेक्शन से, राइट। तो जैसे मान लीजिए आपकी सेल है, सारा चार्ज चाहे यहाँ पे रख दो, राइट, और चाहे सारा चार्ज इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर दो, potential सेंटर पे सेम ही आनी है क्योंकि हर बार डिस्टेंस सेम है, राइट।
तो यहाँ पर आपको मिल जाएगी आपकी जो potential है एट द centre, सीधी सी बात है, चार्ज ऊपर डिस्टेंस नीचे, ठीक है। यहाँ पर जितना चार्ज है आपका क्यू डैश और ये डिस्टेंस है, क्या होती है K Q dash upon R, right. Q dash value होगी आपकी फोर। आई होप यहाँ तक क्लियर है। अब बात करते हैं सेकंड केस की। ये सेकंड केस क्या है आपका, जब आपका स्विच क्लोज्ड है, ठीक है। यहाँ पर देखिए स्विच क्लोज हो गया, यानी कि अब ये सिस्टम में आपका ग्राउंडेड हो गया। अब क्या सिचुएशन में चेंज आने वाला हो, तो सबसे पहली बात, जैसे ही आपने ग्राउंडेड किया, ग्राउंड का potential क्या होता है, जीरो। इतनी बात क्लियर है। सुनाओ, जैसे ही ग्राउंड से कनेक्ट किया तो अब ये जो सरफेस दिख रही है आपको, आउटर सरफेस, इसका potential भी क्या होना चाहिए, जीरो। बात क्लियर है। तो नाउ हम ये मानते हैं कि इसका potential जीरो करने के लिए, ठीक है, ग्राउंड से कुछ चार्ज आया जिसके ऊपर आ गया, मान लेते हैं वो चार्ज है आपका क्यू, और अब सिचुएशन ऐसी बन रही है कि आपका potential हो गया है जीरो, राइट। सो नाउ अब हमें यहाँ पर क्या करना होगा, ध्यान से देखिए। तो बेसिकली यदि आप यहाँ पर ध्यान से देखो, ठीक है, हमने करना है potential ग्राउंड का है जीरो, तो हमें सरफेस का potential करना होगा जीरो। अब यहाँ पर कौन कौन से चार्ज है, देखो, एक चार्ज है आपका टू क्यू, एक चार्ज है आपका फोर क्यू, एक आपका क्यू आ गया है, और ये कुछ अंदर के चार्जेस हैं। तो सबका मिला के जो potential बन रहा होगा क्या हो जाएगा, जीरो। यहाँ पे मैं सारे चार्जेस लिख दूँ। पहले समझते हैं एक्चुअली potential होता क्या है, ठीक है। यदि आप रिकॉल कर पाए तो आपको पता होगा कि मान लेते हैं ये कोई चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है, ठीक है, और ये आपका है यूनिट चार्ज, टेस्ट चार्ज, और आप यहाँ पर जो एक्सटर्नल फोर्स जो वर्क डन करता है, ठीक है, वर्क डन वाई किसके द्वारा, एफ एक्सटर्नल के द्वारा, ठीक है। ठीक, कहाँ से कहाँ तक लेके आने में, इन्फिनिटी से किसी पॉइंट पर लेके आने में जो भी होता है उसको बोलते हैं आप potential. अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, जो आपका एफ एक्सटर्नल है किसके अगेंस्ट होता है, इस जो चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन दिख रहा है ना, इसका कुछ ना कुछ electric field होगा, ठीक है। इस electric field की वजह से यहाँ पर आपको मिल रहा होगा कुछ इलेक्ट्रिक फोर्स, तो इस फोर्स के अगेंस्ट काम करते हुए आते हैं। यानी कि यदि यहाँ पर इलेक्ट्रिक फोर्स हो ही ना, या फिर बोलते हैं कि यहाँ पर अगर ई ना हो तो हमें क्या कोई अगेंस्ट में फोर्स लगाना पड़ेगा, तो आंसर है नहीं। यानी कि यदि ई नहीं हो किसी मीडियम में, ठीक है, तो वहां पर फिर potential चेंज नहीं होगा, जो भी था वो बना रहेगा, राइट। और मान लेते अगर ई है ही नहीं कोई यहाँ से यहाँ तक, तो हमें कोई वर्क डन करना पड़ेगा, करना ही नहीं पड़ेगा, कोई जरूरत नहीं वर्क डन करने की, क्योंकि हमें किसी अगेंस्ट कोई फोर्स है ही नहीं। सो हमें यहाँ पर potential क्या मिल जाएगा, जीरो। बस अब इसी कॉन्सेप्ट को हमें यहाँ पर आगे यूज करना है, ठीक है। एक बात और रिकॉल कीजिए, ठीक है, मान लेते हैं आपका कोई एक कंडक्टर है, इसके अंदर कोई एक कैविटी है, कैविटी में कोई चार्ज रखा हुआ है, ठीक है, तो यहाँ पर कुछ चार्ज इंड्यूस होगा, कुछ आपका मान लेते हैं बाहर चला गया, प्लस क्यू माइनस क्यू यहाँ पे है, और यहाँ पे कोई चार्ज क्यू रखा हुआ है। तो मुद्दे की बात यह है कि ये जो कैविटी के अंदर कुछ भी है, ठीक है, इसका जो electric field रहता है वो कैविटी के अंदर ही रहता है। क्या बाहर कोई electric field है इस कैविटी के द्वारा?
सीधी सी बात है, यहाँ पर कोई भी electric field है ही नहीं, सारा सारा electric field यहाँ से ओरिजिनेट हुआ, यहीं कहीं खत्म हो गया, बाहर कोई electric field नहीं। यानी कि यहाँ पर यदि कोई चार्ज रखा हो, मुझे यहाँ से यहाँ लेके जाना हो, तो क्या मुझे फोर्स अप्लाई करने की ज़रूरत है? ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि यहाँ पर अपोजिशन करने के लिए कोई फोर्स ही नहीं है, राइट। तो चाहे यहाँ रखूँ चाहे यहाँ रखूँ, कहीं भी रखूँ, तो क्या कुछ वर्क डन करना पड़ेगा? तो आंसर है नहीं। तो हमारा जो potential क्या हो जाएगा? जीरो। यानी कि कैविटी की वजह से कैविटी के बाहर कहीं पर कोई भी potential नहीं होगा। इतना क्लियर है? ओके, चलो नाउ यदि आप इतना समझ चुके हैं तो आप यकीन मानिए अब आपका प्रॉब्लम बस सॉल्व हो चुका है। नाउ यदि आप यहाँ पर ध्यान दें तो ये जो potential है किसकी वजह से है? ये potential है जो आपका चार्ज कैविटी के अंदर है, और हम कहाँ निकाल रहे हैं potential? सरफेस पर, राइट। तो कैविटी तो अंदर है आपकी, सेल के इनर का पार्ट है ये, राइट, सेल का अंदर का पार्ट है, और हम कैलकुलेट कर रहे हैं potential कहाँ पर? सरफेस पर। तो इन दोनों की वजह से क्या होगा potential नेट? जीरो, राइट। हमें अब कितना बचेगा नॉन जीरो इसकी वजह से। अच्छा, अब जो सरफेस पे चार्ज है या उसके जो बाहर चार्ज है उसकी वजह से potential सरफेस पे कितना होता है? वो वही होता है उनकी वजह से जो हो रहा होगा उसके सेंटर पे। कारण क्या है? क्योंकि जो आउटर चार्ज है उनकी वजह से कंडक्टर के अंदर ई तो कुछ होता नहीं है, ई होता है जीरो। तो जितना वर्क डन आपने किया सरफेस तक लेके आने में, उतने वर्क डन आप करोगे सेंटर तक लेके जाने में, क्योंकि अब यहाँ पर कोई ई नहीं है तो किसी अगेंस्ट आपको कोई फोर्स लगाना ही नहीं है, राइट। तो बेसिकली हम लोग निकालना चाहते हैं सरफेस पे, बट हम कैलकुलेशन को इजी करने के लिए कहाँ पे निकालेंगे? उसके सेंटर पे। क्लियर इतनी सी बात? ओके। तो नाउ क्योंकि मैग्नीट्यूड में बराबर है सरफेस का और सेंटर का, राइट, तो बस अब हमें यहाँ पर वैल्यू पुट कर देनी है। ये तो आपका फोर क्यू की वजह से, ये क्यू की वजह से, ये टू क्यू की वजह से, और ये वो आपका ऑलरेडी हो चुका है जीरो, राइट। तो नाउ अब इसकी वजह से सेंटर पे कितना आएगा? तो सीधी सी बात है कि क्यू अपॉन आर, तो क्यू की जगह यहाँ पर फोर क्यू अपॉन आर, यहाँ पर क्यू अपॉन आर ये वाला, और ये two Q upon two R. तो जैसे आप इसको सॉल्व करोगे, जीरो पुट करोगे, तो आपको यहाँ पर क्यू की वैल्यू मिल जाएगी माइनस फाइव, राइट। यानी कि जो माइनस फाइव क्यू चार्ज क्या आ रहा है, ये इस क्यू की वैल्यू है Q is equal to minus five Q, और ये चार्ज कहाँ से आया? ये आया आपका स्विच से पास होते हुए, राइट। ओके, तो कितना चार्ज फ्लो हो रहा है मैग्नीट्यूड में? फाइव क्यू। अब यहाँ पर निकालनी है आपको potential. तो देखो आउटर सरफेस पे कितना चार्ज बचेगा, ये रहा आपका क्यू यानी कि माइनस क्यू प्लस आपका फोर क्यू, आपको मिल जाएगा टोटल माइनस क्यू। अब सरफेस पे माइनस क्यू चार्ज है तो potential बहुत ही आसानी से आप लिख सकते हो, राइट। तो जो सीधी सी वैल्यू है आपकी कितनी होगी, minus K Q upon R. I hope इस वीडियो से आपने बहुत कुछ सीखा है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों से शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you and have a nice day.